अगर आप बीर रोज रोज एक जैसा नास्ता खाके हो गए हैं बोर तो चलिए मैं आपके लेके आई हूँ बहुत ही मज़दार रेश्पी बर्मीशिली उपमा इस नास्ते को बनाकर अपने बच्चों को लंच में भी दे सकते हैं तो चलिए बनाते हैं आज की मज़दार रेश्पी बर्मीशिली उपमा सबसे पहले मैं आदा चमच कडाही में घी डालूंगी घी से ही बनाईएगा बहुत ही अच्छा स्वादाता है और यहां पर मैंने लिया है रोस्टेड जवे या बर्मीशिली आप चाहे तो बिना रोस्टेड भी ले सकते हैं मेरे पास रोस्टेड था तो मैंने में अलग निकाल लेंगे वापस से इसी वरतर में आदा चमच फिर से घी डालूंगी और आदा चमच जीरा डालूंगी आदा चमच राई डालूंगी जब राई और जीरा चे से चटकने लग जाएगा इसके बाद मैं इसमें फ्रेस पड़ी लिपस डाल दूंगी अगर आ याँग आदा कब बारीक घाजर डालेंगे और आधा कब प्यास डालेंगे प्यास को आप winner को आप जाहे तो सोटे भी कर सकते हैं लेकिन सब एसी तरह से एकही जालोंगे और अधा कबлять डालेंगे आप कि मात्रा थोड़ी ज्यादा होगी तो बर्मी सिली बहुत ही अच्छा लगेगा तो तमाटर की मात्रा थोड़ी ज्यादा कर लीजिएगा दो चीरा लगा के हरी मिस को डाल देंगे और इसके बाद सब्जियों को मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे जब तक सब्जियां सॉप्ट अपतना हो जाए आप चाहिए तो सब्जियों को ढख के अथा क्यों asoft हो चुकी है अब मैं इसी टायिंगे टोड़ा सा नियूं ता कि सब्जियां और अच्छे से soft हो जाएं और इंको अच्छे से mix करोंगी medium flame पे कम से कम 2 minute के लिए अच्छे से पकाऊंगी सब्जियां अच्छे से soft होने लगी है थोड़ा सा healthy powder 1-4 चमबस डाल देंगे 1-4 चमबस धनिया पौड़र डालेंगे 1-4 चमबस गरम मसाला डालेंगे इसके बाद कोई और मसाला हमें नहीं डालना क्योंकि मैं healthy बना रही है तो मसाली की ज़्यादा जरूरत नहीं है अगर आप बच्छों को खाने के लिए बना रहे हैं तो बिल्कुल भी मसाला ना डालें कर दे और मसाला डालने के बाद सबजियों के साथ इसे लोफ लेम पे दो मिन ट के लिएंडत के लिएह मसाला अच्छे से सबजियों के साथ मिक्स हो चुका है है अच्छे खुसभू भी आ कर दो पनें जैसे आप लिया यह है नियुक्षे ब्रमी के साथ लिए और मेडियम फ्लेम पे पांच मिनट के लिए पकाऊंगे, इसे ढखके पकाएंगे, पांच मिनट हो गए हैं, चलिए ढखकन हटा के चेक करते हैं, बर्मी शिली में भी थोड़ा बहुत पानी है, और बर्मी शिली कम से कम 80% पक भी गई है, तो अब इसे अच्छे से मिक्स करक फिस से दोबारा से लो फ्लेम पे तीन मिनट के लिए पकाएंगे, तीन मिनट हो गए हैं, चलिए चेक करते हैं, बर्मी शिली बिल्कुल खिली खिली बनी है, अब इसके उपर से थोड़ा सा फ्रेस धनिया डाल देंगे, और मैं आपको अभी चला के दिखाती हूं, बिल्क लिएगा, सेख लिएगा और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा